समय समय तो मुझे कितना भी परेशान कर ले, वादा है मेरा, एक समय ऐसा भी लाऊँगा कि मैं तुझे बदल दूँगा। Hello dear friend, here I am Vijay Raj. Today we will talk about integration, Hindi में समाकलन। आज हम बात करेंगे कि समाकलन होता क्या है। आपने सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि समाकलन में आपने एक शब्द सुना होगा नियतांक के बारे में। किसके बारे में? नियतांक के बारे में। इंग्लिश में इसे हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट। क्या बोलते हैं? कांस्टेंट। जिसे हमने कहा कि इंटीग्रेशन x की पावर n का dx कितना होगा, तो आप लोग हर एक किताब जो कि इंटीग्रेशन के बारे में बताती है, हर एक किताब में इसका formula तुमने लिखा देखा होगा कि x की power n plus one upon n plus one, जहां पे हमारे पास n क्या होता है, not equal to होता है माइनस के वन का, मतलब कि जहां पे हमारे पास n का मान क्या होता है, माइनस वन नहीं होता है। और यहां पे लगा होता है प्लस सी, क्या लगा होता है, प्लस सी। अच्छा समझ लेते हैं कि यहां पे लिखा है n not equal to minus को वन। इस n equal to minus one का मतलब होता है अगर हम लोग यहाँ पे माइनस वन रख देंगे तो माइनस को वन और ये प्लस, ये प्लस का वन कितना हो जाएगा, जीरो। अब इसको क्या करेंगे, जीरो से डिवाइड करेंगे, ये बन जाएगा इन्फिनिटी, अनंत हो जाएगा। मतलब कि ऐसा हम लोग नहीं करेंगे, ये मान अनंत ना होने पाए, इसीलिए कभी भी हम लोग n का मान मतलब कि माइनस नहीं रख सकते, मतलब कि n क्या है, not equal to zero. जैसे हमने कहा कि इंटीग्रेशन वन अपान एक्स का dx होता है हमारे पास क्या होता है, लॉग एक्स होता है। कितना होता है, लॉग एक्स। प्लस में लगाते हैं हम लोग सी, क्या लगाते हैं, सी। आज हमारा टॉपिक है कि हम लोग जितने भी इंटीग्रेशन question को हल करते हैं, जितने भी समाकलन के सवालों को हल करते हैं, उसमें हर एक सवाल का जब आंसर आता है, जब formula लगाते हैं, तो सब में ये सी जैसा क्या है, ये सी जैसा क्या है और ये कहाँ से आया क्या है, सब हम लोग इसकी बातें करते हैं, ठीक है ना। तो चलो कहानी को शुरुआत करते हैं। जैसे आपका पता है कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट is power, तो कॉन्सेप्ट को हम लोग पावर समझेंगे, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे हम लोग समझते हैं कि हर एक इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के बाद सब इंटीग्रेशन में प्लस सी जैसा क्या लगा होता है, ये कहां से आया, हम लोग इसकी आज ओरिजिन के बारे में बात करेंगे, इसकी उत्पत्ति के बारे में बात करेंगे, कहां से आया। Okay, I am going to rub it. Okay, तो हमको समझना है कि कांस्टेंट का भाई खेल क्या है, हर सवाल में कांस्टेंट क्या लगा, क्यों लगाते हैं। तो इससे पहले जाना पड़ेगा हमको एक टॉपिक में, अभी पढ़ाएंगे, इसी whole masti है चैनल पे आएगा। वो टॉपिक हमारे पास होता है डिफरेंशिएशन, हिंदी में बोलते हैं अवकलन। क्या बोलते हैं, अवकलन। इसे हम लोग हिंदी में बोलते हैं, हिंदी में डिफरेंशिएशन, इंग्लिश में डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन। अच्छा, इंग्लिश इसलिए यूज करते हैं कि अगर किसी भी बच्चे को अगर हिंदी में प्रॉब्लम होती है, अगर सीबीएसई पैटर्न का है तो वो इंग्लिश सीख सकता है। अच्छा, सबसे पहले अवकलन क्या होता है, एक बात आप लोग समझ लो कि समाकलन और जो अवकलन होता है ना, ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। क्या होते हैं, अपोजिट। अपोजिट बोले तो मतलब कि ये दूसरे के विरुद्ध काम करते हैं। क्या काम करते हैं, विरुद्ध। मतलब कि इसको देहाती भाषा के लैंग्वेज में बोले तो ये जो समाकलन होता है ना, अवकलन का बिल्कुल उल्टा होता है। क्या होता है? उल्टा होता है। जैसे हमने कहा कि समाकलन x है तो उसका अवकलन कितना हो जाएगा? वन अपान एक्स। कितना हो जाएगा? वन अपान के एक्स। अगर समाकलन हमारे पास क्या है, x है, तो इसी x का हमने कहा अवकलन कितना हो जाएगा? वन अपान एक्स। मतलब ये, मतलब समझाने का प्रयास करने, ये क्या होता है? उल्टा होता है। अच्छा, उल्टा होता है, इसका मतलब क्या निकला? इसका मतलब समझा रहे हैं, देखो तो कैसे। तो ये जो अवकलन होता है, समाकलन क्या होता है? विरुद्ध होता है, मतलब कि अपोजिट होता है। ये कैसे? देखो इधर, जैसे हमने कहा, हमने कहा क्या भाई लाइट कैसा हो रहा है, जैसे हमने कहा कि अच्छा सबसे पहले समझो कि हमारे पास जो अवकलन होता है ना, इसे हम लोग d by D x से रिप्रेजेंट करते हैं। किसे दिखाते हैं? डी बाई डी एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे हमने कहा कि x का क्या निकालो, अवकलन निकालो। अगर इस x का अवकलन निकालना है तो हंड्रेड टेन हंड्रेड परसेंट इस x के साथ में d by D x लगा होना चाहिए। अगर d बटे डी एक्स नहीं लगा होगा तब तक हम लोग इस x का अवकलन निकाल ही नहीं सकते। तो यहाँ पे x है, चलो कुछ बढ़ा लेते हैं। जैसे हमने कहा x plus five का क्या निकालो, अवकलन निकालो। क्या निकालो? अवकलन निकालो। हम कांस्टेंट बताने वाले, कांस्टेंट का खेल क्या है, चलो अवकलन निकालते हैं। तो यहाँ पे x यहाँ पे पाँच है, तो हम क्या करेंगे, पहले इस d by D x को हम लोग क्या करेंगे, x के साथ अलग ले लेंगे और पाँच के साथ में d by D x को लगा लेंगे। तो इसको हम लोग ऐसे ले सकते हैं d by D x, x plus का d by D x पाँच, ऐसा कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे लिखा है x, x के ऊपर पावर कुछ भी नहीं, घात कुछ भी नहीं। अगर किसी भी, जैसे लिखा है x, देखो उधर सबसे पहले एक नियम समझो, तो आपको पता है जब हम यहाँ पे खड़े होते हैं तो कॉन्फिडेंस कुछ बाहर निकल के आता है। आप लोगों को इंटीग्रेशन का हम मास्टर बना के छोड़ेंगे, आप अपने सहपाठी को, अपने क्लासमेट को आप पढ़ा ही नहीं पाएंगे, उसको बेहतर तरीके से समझा पाएंगे कि इंटीग्रेशन है क्या और इसके सभी प्रकार के क्वेश्चन को हम कैसे एक कॉन्फिडेंटली एग्जाम में हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो हम उस लेवल से आपको पढ़ाने का प्रयास करेंगे। हमारा टारगेट रहता है कि हर एक कमजोर बच्चा भी वो क्या करे, वो क्या करे, इस इंटीग्रेशन से डरे नहीं, इसको हर क्वेश्चन को बारीकी से समझे और हर क्वेश्चन को लगा सके। तो हम चाहते हैं कि हर मतलब कि कमजोर से कमजोर विद्यार्थी क्या हो, इंटीग्रेशन का मास्टर बन सके, मतलब इसका जानकार बन सके। ओके, तो हमारे पास इंटी डी बाई डी एक्स मतलब कि अवकलन निकालना था किसका, x plus पाँच का। तो हमने क्या किया, पहले x plus पाँच को तोड़ा, x के साथ में हमने d by D x लिख दिया, मतलब कि इस d by D x को क्या करना है, इस ब्रेकर के अंदर मल्टीप्लाई करना है। तो d by D x को हमने x के साथ मल्टीप्लाई कर दिया तो d by D x x आ गया, पाँच को d by D x multiply कर दिया तो हमारे पास d by D x कितना आ गया, पाँच आ गया। एक नई बात, नई बात क्या है, यहाँ इधर आता भाई, देखो उधर जैसे लिखा है x, आपको बहुत छोटी छोटी बातें बताएंगे। हम ये मान के चलते हैं कि आपको ए बी सी डी भी मैथ की नहीं आते हैं, तब भी हम आपको गणित सिखा के मानेंगे। जैसे लिखा x, अच्छा देखने में तो ये क्या लग रहा है, केवल x लिख रहा है, लेकिन आज तुमको ये बताएंगे कि इस x के साथ में चार चार चीजें लेकर चलता है ये x अपने साथ में। देखो उधर इस x के साथ में अगर x लिखा है तो इस x के साथ में लोग आगे हमेशा वन मान सकते हैं, ई के इसके ऊपर भी जब हमें मतलब होता है वन लगाने के तो ऊपर भी वन मान सकते हैं, और इसके नीचे भी वन होता है, और ये जो वन लिखा होता है ना इसके सामने भी क्या होता है, प्लस होता है। आप समझेंगे नहीं, अगर ये आपको बात ना पता रही हो और आज पता चल गई हो तो तुरंत इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें अपलोड हो जाने के बाद। ओके, तो अगर ये हमारे पास x लिखा है ना तो इसका मतलब होता है इस x के साथ में हमेशा चार चीज़ें चलती हैं, मतलब कि ऊपर, मतलब कि जिसे हम लोग बोलते हैं घात, इंग्लिश में पावर, ऊपर हमेशा पावर कुछ नहीं तो वन मान लेते हैं, नीचे कुछ नहीं तो वहां भी वन मान लेते हैं, आगे कुछ नहीं तो वहां भी वन मान लेते हैं, और अगर इस x के सामने कोई भी निशान नहीं तो हम लोग क्या मानते हैं, प्लस मानते हैं। मतलब कि अगर x लिखा है तो कहीं ना कहीं ये चार चीजें x में छुपी हुई हैं, क्या है, छुपी हुई है। ओके, तो यही लॉजिक हम लोग यहाँ पे लगाएंगे। देखो इधर यहाँ x लगा है, यहाँ पे ऊपर कुछ नहीं ना, तो वहां पे वन मान ले, मान लिया, क्या क्या मान लिया, ये कहां से आया, वहां से आया। ओके, एक काम करूं, यहां पे लिखा d by D x x की पावर वन, एक formula होता है हमारे पास क्या, d by D x x की पावर एन, formula होता है एन एक्स की power n minus one. Formula क्या होता है, d by D x x की पावर एन का formula होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन। अभी हम किसी दिन एक स्पेशल video बनाएंगे जिसमें इंटीग्रेशन मतलब कि समाकलन के जितने भी फार्मूले सब विस्तार बताएंगे। आज हमारा मकसद है कांस्टेंट को समझना, ये कांस्टेंट लगाते क्यों हैं, चलो फर्स्ट जल्दी समझते हैं। तो इसमें क्या करो, formula लगा दो, formula क्या, क्या हो जाएगा हमारे पास, d by D x, ऊपर क्या है वन, वन हमारे पास क्या है एन, एन यहाँ पे आता आगे, तो ये आ गया आगे, यहाँ लिखा था x, हमने लिख लिया x की power one minus one, one, उसके बाद यहाँ पे क्या formula में वन माइनस वन है, ऊपर क्या हमारे पास ये n है और नीचे क्या है x है। Formula क्या कहता है, ऊपर वाला आगे जाएगा, ऊपर वाला कहाँ गया, आगे आ गया, x लिखा तो हमने x लिख दिया, उसके बाद ऊपर जो भी हमारे पास है n है, तो n को क्या करेंगे, वन से घटा देंगे, हमने वन से क्या किया घटा दिया। अच्छा प्लस ये हमारे पास, अच्छा एक बात बोलो, d by D S पाँच, यहाँ पे जो पाँच लिखा है ना फाइव इंग्लिश में, ये हमारे लिए कांस्टेंट का काम करेगा, नियतांक का काम करेगा, और नियतांक का जो हमारे पास समा अवकलन होता है वो जीरो होता है, ये हो जाएगा टर्म हमारे पास कितना जीरो, कितना हो जाएगा जीरो। यहाँ पे आ जाओ तो हमारे पास होगा d by D x, यहाँ पे अच्छा फिर वही वाला नियम लग जाएगा, यहाँ पे एक के पहले कोई भी निशान नहीं तो यहाँ पे हमेशा क्या होगा प्लस ही होगा, तो यहाँ पे प्लस का वन हो गया, हमारे पास क्या हो गया माइनस का जीरो, प्लस माइनस क्या करते हैं दूसरे को कैंसिल कर दें, कर देंगे तो यहाँ पे बच जाएगा हमारे पास, ओके इसको मिटा दो एक मिनट, क्योंकि हमने formula लगा दिया यहाँ पे ना, तो यहाँ पे देखो इधर, तो ये एक बचा हमारे पास, ये तो x की पावर यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस कट जाएगा, बच जाएगा जीरो, प्लस कितना हमारे पास जीरो है। एक काम करो, किसी भी संख्या के सामने वन नहीं लिखा जाता क्योंकि वन छिपा होता, हमने यहाँ समझ लिया, तो इस x को, इस वन को भी क्या करो मिटा दो। अभी कहाँ से हो रहा है हम सारे question को डिस्कशन करेंगे। अभी हमारा मकसद ये है कि constant कैसे लगाते हैं, किसमें, समाकलन में, अभी हम आपको प्रूव करके दिखाएंगे। अच्छा एक लॉजिक यहाँ पे ये समझो, जैसे लिखा है x की पावर जीरो, वन की पावर जीरो, एक बट्टे दो की पावर जीरो, क्या नाम आ रहा है, अंडर रूट x की पावर जीरो, X plus Y की पावर जीरो। आपको मतलब कि हम चाहते हैं मैं मतलब कि क्यों रट्टा ना मारे, हर एक स्पेसिफिक सवाल को रट्टा मार के एग्जाम में लगाने ना जाए। एग्जाम में बैठे तो आपके अंदर से कॉन्फिडेंस निकले, हर क्वेश्चन को देखने के बाद कहें yes I am the solver of this question, yes I can solve this question. This kind of confidence must be come out from your body, only then you can be compete with this competitor world. Okay, तो यहाँ पे उसी बात को मद्देनजर रखते हुए हम लोग मतलब कि लॉजिक वाइज हम लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे x की पावर जीरो है, यहाँ पे वन की पावर जीरो, यहाँ पे वन अपान टू की पावर जीरो, यहाँ पे अंडर रूट एक्स की पावर जीरो, यहाँ पे एक्स प्लस वाई पावर क्या है, जीरो है। मतलब अगर किसी भी ए बी सी डी मतलब कि अल्फाबेट की पावर जीरो है, किसी भी संख्या की पावर जीरो है, किसी भी भिन्न मान के ऊपर जीरो है, किसी भी रूट मान के जीरो है, या फिर एक्स प्लस वाई की पावर क्या है, जीरो है, तो हंड्रेड टेन हंड्रेड परसेंट ये सारे मान हमेशा एक के बराबर होते हैं। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, x की पावर जीरो मतलब कि कोई भी चीज लिखी है अगर उसकी पावर जीरो है तो हमेशा हमेशा इस सारे मान कितने होते हैं, एक के बराबर, कितने होते हैं, एक बराबर। अगर ये आपको बात ना पता रही हो तो तुरंत क्या मारो, इस वीडियो को लाइक मारो। अगर किसी भी हमारे पास एक्स लिखा हो, वन लिखा हो, वन पॉइंट टू लिखा हो, कोई भी चीज मैटर लिखी हो सकती है, अगर उसकी घात जीरो है तो इस सबका मान कितना होगा, वन। जीरो हमारे पास घात कितना मान होगा, वन। अगर घात जीरो मान कितना होगा, वन, कितना होगा, वन। तो आपको आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे एक्स पावर कितना लिखा हमारे पास, जीरो लिखा है, तो इसका भी मान कितना हो जाएगा, वन। और या तो जीरो है कि हम तो इसको क्या करेंगे, लिखेंगे नहीं, तो हमारा आंसर कितना आ गया, तो d by d s x plus पाँच निकालें तो आंसर कितना आ गया हमारे पास, वन। कितना आएगा, पांच, वन। अब रुको, अब रुको, अभी भी हम सीख के आ रहे हैं कि जो अवकलन होता है वो समाकलन क्या होता है, अपोजिट होता है। तो हमने क्या किया, x plus पाँच का ये डी बाई डी एक्स मतलब क्या होता है, अवकलन होता है। क्या होता है, अवकलन। हमने इसका अवकलन निकाला तो अवकलन निकालने पर आंसर कितना आया, वन। कितना आया, वन। कितना आया, वन। अब एक काम करो, अगर ये समा, अगर ये अवकलन समाकलन को उल्टा होता है तो इसका मतलब ये निकला कि अगर x plus पाँच का अगर हम लोग अवकलन निकालते हैं तो वन आता है। अब फिर से इस वन का क्या निकालो, समाकलन निकालो। क्या निकालो, सॉरी समाकलन। अब इस वन का समाकलन निकालो। अगर समाकलन निकालने पर अगर इसका मान x plus पाँच मतलब कि अवकलन के बराबर आ जाए, समझ जाना कि जो बात अभी बोले थे वो सही है कि अवकलन जो होता है समाकलन के विरुद्ध होता है। भाई देखो उधर x plus पाँच था, इसका हमने अवकलन निकाला, आंसर कितना आया, वन। अब बात हम क्या बोल के आए हैं, अब इसका क्या निकालो तुम, समाकलन निकालो। समाकलन निकालने के बाद अगर इसका आंसर x plus पाँच आ जाए तो बात पूरी प्रूफ हो जाएगी। बात पूरी क्या हो जाएगी, प्रूफ हो जाएगी। अब इस वन का क्या निकालो, हम लोग क्या निकालेंगे, इस वन का समाकलन निकालेंगे। तो यहां पे लिखा वन। एक बात याद रखना, किसी भी संख्या का, किसी भी अलजेब्रा मतलब कि फंक्शन का, मतलब कि फलन का, किसी भी बी सी डी का जब हम लोग क्या निकालते हैं, समाकलन निकालते हैं, तो उसके साथ में इंटीग्रेशन का चिन्ह और डीएस का होना बहुत अनिवार्य है। अगर वन के साथ में ये नहीं लगाएंगे तो इंटीग्रेशन निकाल ही नहीं सकते, समाकलन निकाल नहीं सकते। आगे बढ़ो। अब ये जो वन का हम लोग इंटीग्रेशन होता है ना, अब यहाँ पे शॉर्ट कर बताते हैं आपको, अगले वीडियो में बताएंगे कि वन का इंटीग्रेशन जो लिखने जा रहे हैं वो कैसे होगा।
इस वन का डीएक्स के सापेक्ष में इंटीग्रेशन होता है कितना x, कितना होता है x, कितना होता है x। अच्छा ये कहां से आया, देखो इधर यहाँ पे जो x one लिखा है, क्या इस वन के स्थान पे हम लोग x की पावर जीरो का dx लिख सकते हैं? बताओ आप लोग, बताओ बताओ लिख सकते हैं नहीं सकते हैं? क्योंकि देखो इधर x की पावर जीरो का मान कितना होता है वन, तो जहां पे वन लिखा वहां पे x power zero लिख ले यार, लिख सकते हैं ना, बताओ आप लोग लिख सकते नहीं सकते? तो जहां पे वन है, क्योंकि x power zero मान कितना है वन, तो जहां पे वन लिखा उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, x power zero लिख सकते हैं। अब इसमें क्या लगा दो, formula लगा दो। कौन सा formula, formula यहां बता देने, formula लगा दो इसमें x की पावर n वाला, यहाँ पे n का मान जीरो है। formula क्या होता है, अगर इसका हम लोग इंटीग्रेशन निकालते हैं, अभी लिख के आए थे, formula होता है पहले जो यहाँ पे लिखा उसको लिख लो, तो x power n लिख लो और ऊपर भी वन जोड़ दो और नीचे भी n लिख के किसमें जोड़ दो, वन जोड़ दो। तो ये हमारे पास क्या होता है, formula होता है x की पावर n का। यहाँ पे इस वाले सवाल में जो n का मान है कितना हमारे पास है, जीरो है। एक काम करो, अब यही वाला इस वाले question में ये वाला formula रख दो। formula क्या कहता है, सबसे पहले जो लिखा उसको उतार लो, कितना लिखा है x की पावर जीरो लिखा, नहीं उतार लिया। अब ये जीरो उतारने के बाद इसमें क्या करो, ऊपर भी ऐड कर दो वन और नीचे भी n, n का मान कितना है जीरो, नीचे भी जीरो लिख के इसमें क्या कर दो वन लोड कर दो, कितना ऐड कर दो वन। इसको हल करो, जीरो में वन को जोड़ोगे तो वन ही बचेगा, तो हमारे पास आ जाएगा x की पावर वन, नीचे जीरो में वन को जोड़ो कितना बचेगा वन, ऊपर वन नीचे वन कभी लिखा नहीं जाता, अभी यहाँ के बता क्या है छिपा हुआ होता है। आंसर कितना आ गया एक्स, कितना आ गया आंसर एक्स, कितना आंसर आ गया एक्स। अब ध्यान से देखो आप लोग, हमको भाई इस वन का हमने इंटीग्रेशन निकाला कितना आया एक्स, लेकिन आना कितना चाहिए था एक्स प्लस पाँच, कितना आना चाहिए था एक्स प्लस पाँच। अब आप दिमाग लगाओ भाई, अगर ये बात सही है कि जो अवकलन है वो समाकलन के विरुद्ध काम करता है, तो अब अगर इसका हमने हल निकाला, अब इसका हल एक्स प्लस पाँच के बराबर आना चाहिए था, अगर जो भी हमने बात बोला है उसको सही बताना है। लेकिन आप बताओ क्या ये वाला मान इस वाले मान के बराबर आया? नहीं आया ना। लेकिन ये बात तुमको आप भी बता दे रहे हैं, ये बात सही है कि अवकलन क्या होता है समाकलन के विरुद्ध काम करता है। तो हमारा दिमाग घूमना घुमाना पड़ेगा क्या, अब इस x के साथ में ऐसा कुछ किया जाए जिससे हमें ऐसा लगे कि जो बात अवकलन समाकलन के संबंध के बारे में बोली गई है कि अवकलन समाकलन के विरुद्ध काम करता है वो बात सही हो जाए। तो हमने दिमाग लगाया, अगर किसी भी तरीके से इस x में कोई यहाँ पे एक संख्या जोड़ दी जाए, मतलब कि कोई नंबर जोड़ दिया जाए, हिंदी में लिख रहे हैं क्या जोड़ दिया जाए, नंबर जोड़ दिया जाए, मतलब कि संख्या, और वो संख्या क्या होगी किसी को पता नहीं होगी, वो संख्या क्या कोई पता नहीं होगी, क्योंकि पाँच है यहाँ पे पाँच तो आया ही नहीं ना, कुछ पता है यहाँ पे नहीं पता है। अब उन्होंने कहा यार संख्या लिखना थोड़ा सा अजीब लगेगा, तो यहाँ पे तुम संख्या ना लिखो, इसके बगल में इस संख्या को बोल दो क्या, एक नियतांक, क्या बोल दो, एक नियतांक, क्या बोलना पड़ेगा, एक नियतांक बोलेगा, नियतांक बोलना पड़ेगा, नियतांक, ओके नियतांक। और इस नियतांक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, constant. और क्या बोलते हैं इसे हम लोग? कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कांस्टेंट। चूंकि कांस्टेंट की स्पेलिंग सी से स्टार्ट हुई है, इसीलिए नियतांक को पूरा पूरा ना लिख के हम लोग यहाँ पे क्या लगाते हैं? सी लगाते हैं। इसीलिए x प्लस यहाँ पे सी लिखना पड़ेगा। क्या लिखना पड़ेगा? X plus सी। तो आपको पता चल गया कि हमने सी यहाँ पे क्यों लिखते हैं, यहाँ पे सी क्यों लिखते हैं। यहाँ पे सी हमने इसलिए लिखा क्योंकि यहाँ पे x प्लस पाँच आ रहा अवकलन में, अगर अवकलन में x प्लस पाँच आया है, अब इसका आंसर वन आया है, तो वन का समाकलन निकालने के बाद इसका आंसर x आता है, तो उसमें तो कांस्टेंट मतलब कि पाँच कहीं दिख ही रहे ना, नहीं दिख रहा ना, तो उस पाँच दिखे क्योंकि ये क्या होती है, एक दूसरे के विपरीत होते हैं, तो उसकी वजह से हमने क्या किया, जो भी आंसर आता है उसमें एक संख्या चिपकाते हैं, वो संख्या में नहीं पता होती, मतलब कि वो नियतांक होती है, तो नियतांक की स्पेलिंग कांस्टेंट होती है यहाँ से, इसलिए क्या लगाते हैं, सी लगाते हैं। अगर आपको बात ये पता चल गई हो तो तुरंत वीडियो को लाइक करो। तो I hope आपको पता चल गया होगा कि हम लोग किसी भी समाकलन सवाल में कांस्टेंट सी क्यों चिपकाते हैं। ओके, एक एग्जांपल से फास्ट हम लोग समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग करेंगे वीडियो को ऑफ। ओके, तो एक बार फिर समझ लेते हैं, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हैं। ओके, आई होप आप you have got it all. हा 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 हा, ओहो हो हो, कैसी घड़ी, कैसा समा, देखो उधर। तो जैसे हमने कहा कि एक्स स्क्वायर प्लस का टू क्या निकालो, इसका क्या निकालना है, अवकलन निकालना है। एक चीज बताओ आप लोग, अगर एक्स स्क्वायर प्लस टू का क्या निकालना, अवकलन, ये क्या बताता है अवकलन के बारे में। अगर इसका अवकलन निकालना है, अवकलन, तो अवकलन निकालने के लिए डी बाई डी एक्स लगा होना चाहिए, हमने लगा लिया। चलो इसका मान निकालते हैं, तो इसका मान कितना हो जाएगा, यहाँ पे लिखा है, इसको हम कैसे लिखेंगे, डी बाई डी एक्स, इसको अंदर क्या करो मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई करने पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का डी बाई डी एक्स, ये हो जाएगा टू। अभी हमने formula लगा क्या है, formula कौन लगाएंगे, एक्स की पावर एन वाला। formula क्या होता है, एन एक्स, एन यहाँ पे कितना है, एन बराबर हमारे पास है दो, कितना है दो, formula होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो एन एक्स, तो एन हमारे पास दो है, उसके बाद एक्स हमने एस ले लिया कि power n minus one, n कितना हमारे पास दो, माइनस कितना हमने कर दिया वन कर दिया, प्लस यहाँ पे डी बाई डी एस का क्या, आ, दो है, तो ये हमारे लिए क्या करे, काम करेगा, कांस्टेंट काम करेगा, और कांस्टेंट का मान जीरो होता है। ये क्यों होता है अगले वीडियो में बता के जाएंगे आपको। तो यहाँ कितना आ गया, दो आ गया। अब यहाँ पे दो मान से वन चला गया, कितना बचा एक, तो यहाँ कितना बच गया हमारे पास टू एक्स, कितना बच गया टू एक्स। मतलब कि अगर हम लोग क्या निकालते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस टू का क्या निकालते हैं हम लोग, अवकलन, क्या निकालते हैं अवकलन, तो आंसर कितना आता है टू एक्स आता है। एक काम करो, अब इस टू एक्स का क्या निकालो, समाकलन निकालो, क्या निकालो समाकलन, टू एक्स का क्या निकालो समाकलन। अब अगर इस समाकलन का मान अगर इसके बराबर आ जाए, किसके बराबर आ जाए, इसके बराबर, तो हम बोलेंगे कि सही बात है कि जो अवकलन होता है समाकलन के विरुद्ध काम करता है, अगर ऐसा होता है तो। लेकिन आपको बता देना ऐसा होता ही होता है, डेफिनेटली होता है। अगली वीडियो में बताएंगे कि क्यों होता है। ओके, तो अब इसको हल करो समाकलन के प्रोसेस से, समाकलन की विधि से। अगर इसका मान इसके बराबर आ जाए तो समझ जाना कि सही बात है कि अवकलन क्या होता है, समाकलन के विरुद्ध काम करता है। तो निकालते हैं तो टू एक्स क्या निकालो, यहाँ पे लिखा है टू एक्स क्या निकालो, इंटीग्रेशन समाकलन। एक चीज बताऊं, समाकलन निकालने के लिए दो चीजें होनी चाहिए, क्या, एक तो इंटीग्रेशन का निशान और क्या होना चाहिए, डी एक्स। एक काम करो, यहाँ पे दो क्या है, नियतांक के नियतांक बाहर चला जाएगा, अंदर बचेगा इंटीग्रेशन और क्या बचेगा, एक्स का डी एक्स, क्या बचेगा, एक्स का डी एक्स। अब इस x के ऊपर कोई भी घात नहीं तो यहाँ पे वन मान ले, मान लो तो टू इंटीग्रेशन x की पावर वन का कितना आ गया, dx आ गया। अब इसको कितना मान लो, n मान लो, इसको मान लो x। Formula क्या कहता है, तो इसको जो लिखा उसको उतार लो, तो हमने x power one उतार लिया, ऊपर भी कर दो वन ऐड, नीचे भी कर दो वन लिख के वन ऐड, वन क्या है हमारे पास, n है। इसको हल कर लो तो दो यहाँ पे x की घात यहाँ पे हमारे पास बराबर लगा लो, यहाँ पे वन वन हो गया हमारे पास टू, और नीचे कितना आ गया टू। एक काम करो, ये वाला टू, ये वाला टू, इसके नीचे वन मान के हम लोग क्या करेंगे, कैंसिल कर देंगे। आंसर कितना आ गया हमारे पास, एक्स स्क्वायर, कितना आ गया, एक्स स्क्वायर। आप लोग अब ध्यान से देखो तो इसका मान कितना आया, केवल एक्स स्क्वायर। अगर इसका हल क्या कितना आया, एक्स स्क्वायर। हमें लाना कितना था, हमें लाना था एक्स स्क्वायर प्लस दो। कितना लाना था, एक्स स्क्वायर प्लस दो। यहाँ पे यार नंबर तो आया ही नहीं ना, नंबर आया, नंबर नहीं आया। हमने क्या बताया, अगर नंबर ना आए तो क्या लगाना पड़ेगा, कांस्टेंट। क्या लगाना पड़ेगा, कांस्टेंट। तो यही था कांस्टेंट का छुपा हुआ राज, यही क्या था, कांस्टेंट का छुपा हुआ राज। मतलब कि जब किसी चीज का अवकलन निकालते हैं तो अवकलन जो भी आंसर आता है, अब उसी आंसर का जब समाकलन निकालने जाते हैं तो समाकलन का जो भी मान आता है वो अवकलन के बराबर नहीं आता है। लेकिन परिभाषा तो हमें ये बताती है कि अवकलन का जितना भी मान होगा वो समाकलन के बराबर होगा, नहीं आया ना। तो उस परिभाषा को बरकरार करने के लिए, परिभाषा गलत ना हो जाए, क्योंकि किताबें हमें बताती, किताब मतलब अच्छे अच्छे राइटर लिखे होते हैं, तो परिभाषा गलत ना हो जाए, इसीलिए जितना भी यहाँ पे आता है इस दो की भरपाई के लिए, यहाँ पे दो आ रहा ना, इस दो की भरपाई के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे लिखना पड़ेगा कोई भी नंबर। और नंबर को लिखने के लिए लोगों ने कहा नंबर कोई हो सकता है। अच्छा नंबर कितने हैं, क्या आप बता सकते हैं नंबर कितने हैं? पाँच, दस, पंद्रह, पाँच लाख, दस लाख, नंबर तो कोई नहीं बता सकते हैं। तो नंबर क्या है, अनगिनत है। तो अनगिनत चीज़ को हम लोग मैथ की भाषा में या साइंस की भाषा में बोलते हैं अनंत। क्या बोलते हैं, अनंत। तो अनंत को हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, कांस्टेंट। तो ये हमारे लिए क्या करेगा, कांस्टेंट काम करेगा। और कांस्टेंट की स्पेलिंग सी से स्टार्ट होती है, इसीलिए यहाँ पे लगाते हैं सी। क्या लगाते हैं, सी। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये सी का बवाल क्या था, सी का बवाल क्या था। तो आपने समझ लिया होगा कि हम लोग किसी भी समाकलन के जब सवाल सॉल्व करते हैं तो उसमें कांस्टेंट सी क्यों लगाते हैं। फिर से देख लो, हमने एक्स स्क्वायर प्लस दो का क्या निकाला, अवकलन निकाला। अवकलन निकालने के बाद इसका आंसर कितना आ गया, टू एक्स आ गया। अब अगर इस टू एक्स का समाकलन निकाला जाए तो समन निका, समाकलन निकालने के बाद इसका जो भी मान आए यहाँ पे, ये मान इसके बराबर आना चाहिए, तभी जो हमारी परिभाषा कहती है कि जो अवकलन समाकलन बराबर होगा तब ये हंड्रेड टेन हंड्रेड पास बात जो होगी प्रूव हो पाएगी। लेकिन हमने देखा तो इसका जब हमने अवकलन निक-, समाकलन निकाला तो आंसर कितना आया हमारे पास, केवल एक्स स्क्वायर आया। तो यार यहाँ तो एक्स स्क्वायर प्लस दो था, यहाँ पे दो नहीं आया ना, तो उस दो की भरपाई करने के लिए, अच्छा क्या दो ही होगा हर बार, हम्म, अरे नंबर तो कितने हैं, इन्फिनाइट है, तो नंबर तो कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे आपकी बार दो, यहाँ पे दस हो सकता है, यहाँ पे पचास हो सकता है, यहाँ पे एक लाख भी हो सकता है। हाँ, तो यहाँ पे नंबर तो कुछ भी हो सकता है, तो उसी नंबर को भरपाई करने के लिए हम लोग यहाँ पे क्या लगाते हैं, कांस्टेंट लगाते हैं। तो I hope आपको video पसंद आई हो। अगर आपको ये छुपा हुआ राज कांस्टेंट के बारे में पता चल गई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक क्या करें, शेयर करें, जिससे कि हमारा मोटिवेशन जो है क्या है ये बूस्ट हो सके और आपके लिए इस प्रकार की जो, अ, हिडन इंफॉर्मेशन है इंटीग्रेशन के बारे में हम बताते रहें। हमारा टारगेट ये है कि इस हिंदुस्तान में गरीब से गरीब बच्चे के घर में ये क्वालिटी ओरिएंटेड video पहुंचनी चाहिए, जिससे कि जो इंटर के बच्चे समाकलन, मतलब कि गवर्नमेंट कॉलेज में क्या होता है कि पता चलता है गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाई नहीं हो पा रही, टीचर क्लास, अ, क्लास अटेंड नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन बच्चे किसी न किसी तरीके से मैथ कॉन्फिडेंस करके ले तो लेते हैं, लेकिन वहाँ पे पढ़ने में बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो हम चाहते हैं कि उस प्रॉब्लम को हम क्या करें, अपनी वीडियो के माध्यम से सॉल्व कर दें। तो आप क्या कर सकते हैं, इन वीडियो को अपने स्मार्टफोन में देख सकते हैं और हमारे चैनल का नाम है क्या, whole masti है। जैसे कि हमारे चैनल पे ही आएगा तो आप तो आपको रिकग्निशन मिल ही जाएगी। तो okay, thank you for watching, thanks a lot, wish you all the very best. Okay.